बेबंधु नमस्कार, मैं छूं विनय ध्यानी और आज हमारे दगड़ कार्यक्रम में छन डॉक्टर देवेंद्र सिंह रावत। रावत जी, कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है आपको।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
आज आपसे फिर एकदा हम बात करला दांतों के स्वास्थ्य की देखभाल और जो हमारा खास विषय है आज को उकमा असली और नकली दांत दुइयों पर हम बात करला। तो पहले असली बात कर लो जो हमारा जन्मजात दांत होंगे तो दांतों की जो स्वास्थ्य च रख रखाव च असली बोलों कन में करे जा।
जी हाँ। देखा असली दांत कुदरत की देन च और असली दांत दोबारा नहीं मिलता, सिर्फ एक बार है ना।
हम्म।
तो नेचर की जो दी चीज च वही को तो कोई मुकाबला हो ही नहीं सकत कई भी चीज़ से। आजकल संसाधन बहुत छिना, टेक्निक बहुत डेवलप हो गए, नकली दांत भी कई किस्म से बनना चाहिए, लेकिन फिर भी आ, असली दांतों कोई विकल्प नहीं सही मायने में। तो सही जो हमारा जो अपना खुद का दांत है जो प्रकृति प्रदत्त छिना उनको स्वास्थ्य को देखभाल होगा अपन पूछी कन के करी जो तो बेसिक वो एक आधारभूत जो नियम छिन वो यही छिन साफ सफाई ध्यान रखी जो दांतों को रात और सुबह दुई टाइम ठीक से ब्रश करी जो और समय समय पर अपन दंत चिकित्सक से सलाह लीजो, अगर कोई छोटी मोटी समस्या से तो समय रहते ही वही को समाधान भी हो जो।
हम्म। आपन बोले ना कि छोटी छोटी समस्या, बस ये छोटी छोटी समस्या जब तक पीड़ा नहीं बन जाए ना लोग जाना नहीं चाहिए डॉक्टर के पास। हाँ, पुटक पीड़ हुई तो दौड़ जाणू, लेकिन दांत की समस्या थे या दांत का स्वास्थ्य थे बहुत गंभीरता से लोग के लिए नहीं लेंदा।
देखा आमतौर पर आपन ठीक सवाल पूछियो, दांत लोगों की प्रायोरिटी में नहीं छिना। अब तो खैर फिर भी लोग जागरूक हो गए, लेकिन अभी भी समाज का कुछ हिस्सा इन छिना कि जो दांतों थे बिल्कुल ही अपना प्राथमिकता में शामिल नहीं करता।
हम्म। हम्म।
जब बहुत ही ज़्यादा परेशानी हो जाती, जब रहनी पड़ जाती, तब वो लोग दंत चिकित्सक के पास जाना चाहिए।
हम्म।
अब दांतों जब दर्द हो जान जना अपन बोले जब तक पीड़ा ही नहीं हुए तब तक दिखाने नहीं।
हम्म।
तो सह तेरा ना गोली वोली खा ली, कुछ घरेलू उपचार कर लिए, उनसे कुछ समय तक अगर थोड़ा सा दर्द बंद हो गया, बेसिक वो ये होना कि पीड़ा बंद हो जो बस। और समस्या तो वो खिरन गिचक भीतर समस्या तो धीरे धीरे बड़ी होती रही और पन पे दी और दांतों तभी खराब कर दी।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
तो ये की वजह से हम बना चाहिए कि दांतों को समय रहते ही समस्या को समाधान हो जाओ और जागरूकता फैलो लोगों में, तो ताकि कोई भी गंभीर स्थिति ना हो।
बचपन बटे अगर हम शुरुआत करा या आदत में शामिल कर दियो दांतों की स्वच्छता की बात, तो वो कतना हम तो भविष्य में कारगर हो सकता हमारे वास्ता।
देखा बचपन में जो हमारा खास करके दूध दांत होना, आजकल जो भी ये उत्पाद छिन जो बच्चों के वास्ते खासकर उनका टारगेट करी बढ़ना छिना, उमा बहुत ज़्यादा मतलब शुगर कंटेनिंग एलिमेंट और वही का अलावा जो भी बच्चा कार्बोनेटेड ड्रिंक जो लेण बैठ गया और दुनिया भर का उत्पाद छिन जो बच्चों थे टारगेट करी बढ़ना चाहिए, तो उनको घातक असर बच्चों के दांतों पर होनो भी चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये माँ फिर बच्चों का जो माँ बाप छिन, पेरेंट्स छिन, उनको जिम्मेदारी हो जाती कि वो बच्चों थे एक सीमित दायरा का अंदर ही यूँ चीज़ों थे मतलब दियों, बहुत अत्यधिक मात्रा में बच्चों थे ना दियों और उनको साफ सफाई को ध्यान भी रखो और उनथे भी बच्चों का जो दांतों का चिकित्सक छिन वो समय समय पर दिखाते रहो ताकि बाद में जब वो दांत टूटदा रहे उनसे फिर परमानेंट दांतों पर कोई गंभीर बीमारी ना फैलो।
बुई बाप भी सानी छि तनी मिजा चॉकलेट और टॉफी और क्या वो चिप्स देण में है ना, कई बार कई बार मी लगु चियो, लेकिन या बच्चों का स्वास्थ्य का खातिर या उनका दांतों का स्वास्थ्य का खातिर भली चीज नहीं च। और जन आपन बता के ठीक च ख्याल तो मन वो एक बार जरा दांत मंजा भी दो है ना, ये आदत में शामिल होना चाहिए। अब अगर हम ये बात कर ला कि कई का पड़दांत छन जो कि असली दांत छन, लेकिन कई बार पड़दांत हो जिन भैर खुण निकले हो सकदन, आज ये बगत पर तो सब कुछ संभव छ, तो इन दांतों की देखभाल हो सकत बल्कि।
जी, आपन पड़दांत के बारे में बोली। पड़दांत आमतौर पर जो देखी जांदा हूँ जब दूध का दांत टूटदा हुए के बाद जब परमानेंट दांत आंदा वो जगह पर तो वो माँ बच्चों का किला कि बच्चों को जो जबड़ों साइज होंदो छोटो होंदो, बाद में जो दांत आंदा वो फुल साइज का आंदा बड़ा, तो वही की वजह से स्पेस की कमी की वजह से कभी कभी दांत ओवरलैपिंग हो सकदा या जिग जैक हो सकदा या बहुत ज़्यादा भैर रह सकदा, तो उनको भी समय रहते समाधान संभव है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब हम जो टीनेज बोलता जाते हैं वे माँ अगर डॉक्टर का संपर्क में सही समय पर ए जो बच्चा ट्रीटमेंट प्लान करी थे उनको भी समाधान हो जाना, टेढ़े मेढ़ा दांत भी सीधा हो जाना।
हम्म।
और अगर बहुत ज़्यादा क्राउडेड छिन बिल्कुल और जबड़ा में कोई जगह ही नहीं बचनी चाहिए तब एक आध या दुई दांत ऊँट है एडजस्ट करने के वास्ते निकालना भी पड़ सकता।
हम्म। अच्छा, वो जो बाल होंदा आजकल वो खुण के बोलते हैं दांत पर लगा देंदे न।
जी, वो ब्रेसेस हुंदा और ब्रेसेस भी आजकल कई प्रकार आना चाहिए, जन इनविजिबल ब्रेसेस भी हुंदा जो दिखिंदा कम छिना, किले कि आजकल थोड़ा सा लोग एस्थेटिक रीजन ज़्यादा फॉलो करदा कि मतलब थोड़ा सुंदर लगन चाहिए दिखिन चाहिए।
हम्म।
या बच्चों में तो आजकल देखे हमन ब्रेसेस मतलब कलरफुल ब्रेसेस भी आंदा जो जन मतलब ब्राइट कलर आंदा उनका, तो <laughs> थोड़ा सा ही वो ये हुन मतलब जो बच्चों थे बुरू ना लगू दांतों पर, कि काफ़ी समय तक लगे रहना हूँ, कभी छः महीना एक साल डेढ़ साल तक भी वो एक मतलब ट्रीटमेंट की लेंथ होंदी, तो ब्रेसेस होंदू ट्रीटमेंट।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। तो एक बात असरदार छे चो?
हाँ जी बिल्कुल, ऑर्थोडोंटिस्ट होंदा वो एक वास्ता जो टेढ़े मेढ़े दांतों को जो समाधान करदा, तो डेंटिस्ट्री में होते हैं हम लोग बोलता ऑर्थोडोंटिस्ट।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ऑर्थोडोंटिस्ट वो डॉक्टर होंदे कि जो कि मतलब मास्टरी होंदे होते हैं वे काम में टेढ़ा मेढ़े दांत होता सीधा करने के मामला में।
हम्म। हम्म।
तो बेसिक वो काम ये होंदा कि जो भी बच्चा जो ये एज ग्रुप आक छिना जो का दांत बहुत ज़्यादा जिग जैग हो गया या ओवरलैपिंग हो गया वो थे सही समय पर सही स्थिति में ले सकूँ।
हम्म। आपन बताया कि साहब ये एक अलग विधा च, चूंकि टेढ़ा मेढ़ा दांत छन, पर दांत छन, बाहर निकले दांत छन, यूं अलग इलाज हो जान। हमर जो ये दांत छन बत्तीस बोल then ना, कुजान बत्तीस ही बोल देन।
जी हाँ जी हाँ।
तो यूं बत्तीस दांतों में अगर डॉक्टर का हिसाब से और मरीज के हिसाब से पूछूं मैं आपसे तो महत्वपूर्ण दांत कुछ है ना?
जी, तो महत्वपूर्ण दांत जो हुंदा हमारा देखा कुदरत का अगर बत्तीस दांत बने छ तो हर दांतों को अपनो एक काम च, हर दांत अपनी जगह महत्वपूर्ण च।
हम्म।
कई था भी हम ये बोल सकते कि ज़्यादा महत्व च, कई को कम महत्व च, लेकिन खास करके जो हमारा चबाणा का दांत छी, दाढ़ी जो छी, जो से खाणो चबाइन अच्छा से, हमन देखी ज़्यादातर अपन प्रैक्टिस में कि जो फर्स्ट मोलर बच्चों के आंदी वो छः साल की उम्र में आंदी।
हम्म।
तो छः साल के बच्चों के लिए वे था कोई सेंस भी नहीं होंदा पर्सनल हाइजीनों को, और मैं जन पहले भी बोली कि वे की जिम्मेदारी पेरेंट्स की ही होंदी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो जो फर्स्ट मोलर आंदी वो एक दौरान ही बच्चों था अगर साफ सफाई को, मतलब बच्चा का मुख में अगर दांत है या वही वक्त ही अगर साफ सफाई माँ बाप मतलब बच्चों था इंस्ट्रक्शन दो और मुँह था मतलब सहायता भी करूँ वही काम में, और छोटी मोटी चीज़ जन मैंने आप मतलब फूड हैबिट वगैरह कंट्रोल कर लियो, तो आगे आने वाले समय में जो ये फर्स्ट मोलर जो थे मैं बोलूँ जी अगिन जो थे ज़्यादातर ये देखे हमने कि सड़ जाती।
हम्म हम्म।
तो अगर साफ सफाई ठीक ध्यान दिए जो उचित समय पर तो ये लंबा समय तक चल सकती।
हम्म। एक मजे के सवाल और घरे सवाल च, अक्कल दाड़ा को अक्कल से कोई लेण देण छ कि ना?
<laughs> अक्कल दाढ़ जो छे आमतौर पर वे थे इले बोलदा कि वो 18 साल का बाद आमतौर पर जबड़ा में आंदी छे, 18 से 25 साल का बीच।
<laughs> हाँ। हाँ। अच्छा। हाँ।
और आप जानते छी कि हमारे देश में मतलब एक वयस्क की जो होने को एक उम्र छे वो 18 साल छे।
वो अठारह च। हम्म।
तो 18 साल में ये मानी जाना कि बच्चा वयस्क हो गया, समझ है, वे था अकल है। तो 18 साल में के वो दाढ़ आंती ये वजह से वे था अक्कल दाढ़ भी बोली जांद, और अंग्रेजी में भी वे था विजडम टूथ बोलते छी।
हाँ। अच्छा, मैं ये पूछना चाह कि आप लोग क्या बोलते हैं?
जी जी हाँ। <laughs> हम लोग वे थे थर्ड मोलर भी बोलदा और विजडम टूथ भी बोलदा।
अच्छा। ठीक साहब, यो सवाल भी हो गए। अब हम नकली दांतों को छोड़ोला, असली दांतों की बात हो गया। अब मिजा कुछ असली दांतों के बारे में और अगर कुछ छुटे हो तो हम बाद में देख लो, लेकिन अब नकली दांतों की बात। एक उम्र च और बोलदा छन कि बाल और दांत ये तो झड़ना छै ही छन, है ना, एक ना एक दिन। अब जब हमारा बूढ़ बुढ़ियों का दाना सैणों का दांत निकल जंदन, बाबा उपाड़ दे ई बोल देनो, तो एक तो उपड़ने कोई स्थिति च, और जब आपन नकली दांत बना ले कई स्थिति में हम नकली दांत तय बोल दें कि हाँ साहब अब तो नकली दांत लगाई दियो।
जी हाँ, तो जन मैंने पहले भी बोले कि कुदरत द्वारा जो प्रदान किया चाहिए ओरिजिनल दांत वो कोई सब्स्टिट्यूट नहीं चाहिए।
हम्म। हम्म।
देखिए जो कोशिश ये हम लोग भी या कोई भी डेंटिस्ट आज का समय में कि तकनीक भी बहुत ज़्यादा अच्छी हो गई है, हाईटेक, तो कोशिश ये करी जाती कि अपना दांत जो नेचुरल दांत है वो थे नहीं निकालना पड़ो, चाहे वो पर दर्द भी होना चाहिए या कीड़ो लग गया, दर्द हो गया, इन्फेक्शन हो गया, तो वो एक समाधान हो जाए दवाइयों के माध्यम से।
हम्म।
ट्रीटमेंट की प्रोसीजर कई छे आजकल जो की मदद से हम लोग सड़ता या गलता हुआ दांत होते हैं ठीक कर सकते हैं, पर क्राउन लगा सकता, फिलिंग कर सकता। लेकिन फिर भी अगर दांत बहुत ही ज़्यादा डिस्ट्रॉय हो गया या पेशेंट थे डॉक्टर का पास आने में देर हो गया, बहुत देर से आना चाहिए, दांत बिल्कुल ही नष्ट हो गया, वही क्राउन काम करने वाला हिस्सा, तो जब वो दांत के कामों के नहीं रही चाहिए और जब वो पर बार बार इन्फेक्शन होना चाहिए या दर्द होना चाहिए, ये स्थिति में पहुंच गया कि वो अब ठीक नहीं हो सकता, तो तब फिर वो निकालनी पड़ जाना।
हम्म। अच्छा, तो अब वो एक बात नकली दांतों की बात आन, वो कभी कतई प्रकार हो गए, पहले जमाने में हमन देख छा कि हमारा दाजी दादी अगर कई में छे बड़ी मोह गणे जान छा जेकर नकली दांत हुन्छ तो कखी बल्टिन डाल दिणु कखी लोटन डाल दिणु तो कई बगत और ऊन दांतों की भी कन के हम सही देखभाल करा अगर हमन नकली दांतों को जबड़ा ही बणायूं छ पूरो।
जी। जी, तो जो पूरो सेट हुंदु या आमतौर पर जो नकली दांत हुंदु वे भी कैटेगराइज कर सकते कि पार्शियल डेंचर और कंप्लीट डेंचर।
हम्म। अच्छा।
तो पार्शियल डेंचर में ये होंदा कि जन दुई चार दांत बीच में निकल गए तो ऊँथा भी लगे सकता, तो वो एजान पार्शियल डेंचर में। और कंप्लीट डेंचर हो गया कि जब पूरे ही निकल गए हैं और पूरा सेट लगाना जाता जबड़ा बोला या सेट बोला।
हम्म। हम्म।
हम लोग ये बोलता पेशेंट थे कि आप रात सोने से पहले एक बार वे सफाई अवश्य करो और जो रिमूवेबल दांत हैं जो निकल निकल सकता उन्हें निकाली थे आप सफाई ज़रूर करो, कि वे पर भी जब हम खाना खाना चाहिए तो प्लाक रुक जाती है ना, तो वे थे साफ करना थे आप।
निकल सकते। हम्म। हम्म।
आजकल तो खैर डेंचर क्लीनिंग टैबलेट्स वगैरह आंदी, लेकिन आप लेमन जूस वगैरह को इस्तेमाल कर सकता, नहीं तो कोई माइल्ड डिटर्जेंट वगैरह यूज़ कर सकता। अच्छे से साफ करी थे वे थे पानी में ओवरनाइट रख सकता आरओ का पानी में, और सुबह आप उन्हें फिर से इस्तेमाल कर सकते।
हम्म।
इन कन से ऊपर अनावश्यक स्मेल नहीं आंदी, दांत साफ रहंदा, दांतों की ड्यूरेबिलिटी बढ़ जाती और देखने में भी ठीक लगता।
हम्म। हम्म। आपन बोले कि देखण में भी ठीक लगत, लेकिन क्या 24 घंटा पहनना चंद होता है या सिर्फ सींदा ही निकलने?
देखा, अगर पेशेंट की फिजिकल स्थिति ठीक है तो आप ऊँथ हैं साफ करने के बाद अच्छा से, और अगर लूज नहीं छनी डेंचर गिचा पर तो आप ऊँथ अच्छे से रात में एक बार साफ करने के बाद वापस पैर भी सकता।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन अगर लूज छिन थोड़ा सा तो ऊँथ हम तो ये बोला कि पहले आप ऊँथ मतलब अपने डेंटिस्ट का पास जाते हैं टाइट करे सकता जो वो अपना आप ना निकलू।
हम्म।
मतलब एक्चुअली क्या होता है कि अगर पेशेंट की फिजिकल स्थिति ठीक नहीं चाहिए और अगर वो रात लगे थे से गया है नकली दांत, तो सिया में हो भी सकता है कि वो एक्सीडेंटली वो गला पर फंस जाओ या कुछ इन स्थिति हो सकती।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म।
यहाँ वजह से रात निकलने से पहले उठे अगर निकाली थे आप साफ करी थे वे थे रख देना सलाइन में या है ना, तो ज़्यादा बेहतर स्थिति है।
आजकल तो डॉक्टर रावत लोग में पैसा भी खा रहे हैं और नकली दांत भी बल असली की तरह ही परमानेंट बोल देना आप लोग कि वो इम्प्लांट भी हो जाए बल, वो क्या है?
जी। देखिए, दांत जो फिक्स होंदा आजकल लोगों की चाहत भी चाहिए कि बार बार निकलनी पड़ो, मेंटेनेंस फ्री हो, तो वहाँ का वास्ता जो फिक्स दांतों में हम लोग आजकल जो तकनीक च इस्तेमाल में आनी ज़्यादा, वो एक तो ब्रिजिंग मेथड च, जेमा आप ही का दांतों का अगर आप पास और दांत छे छे कुछ और मान लिया बीच में एक या दुई दांत निकले छी, तो नेचुरल जो नेबरिंग टूथ छे वो सहारो लेते हैं ब्रिज क्रिएट कर सकते।
हम्म।
वो ब्रिज ब्रिज भी फिक्स होंदा और वो सामान्यतः काफ़ी साल तक वे कोई मेंटेनेंस की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। अगर बहुत अच्छे ढंग से वो ब्रिज फिक्स हुई हो तो इसमें कोई समस्या कभी नहीं आती, लंबा समय तक चल जाता। दूसरो आपन बोली कि इम्प्लांट, तो इम्प्लांट भी फिक्स कैटेगरी में आंद और वे में क्या कर जाते कि एक तरह से वो एक सर्जिकल प्रोसेस है कि एक मेटल हुंद, टाइटेनियम भी रंद वे में, तो वही मेटलों के एक स्क्रू टाइप का हुंजे थे सर्जरी का थ्रू जो है जबड़े के हड्डियों में अंदर फिट कर देना और कुछ समय का पश्चात वो एक ऐंच बिटी फिर क्राउन माउंट हो जांदा और वो सहारा फिर और दांत भी लग सकता मतलब उन्हीं दुई या तीन या चार या और ज़्यादा या कंप्लीट डेंचर भी आजकल फिक्स इम्प्लांट का थ्रू हो जाता।
हम्म। मरम्मत भी बगत बगत पर हो जानू।
जी हाँ, वो एक समय समय पर अगर कोई मेंटेनेंस की आवश्यकता पड़नी चाहिए पेशेंट थे उनका ज़रूरत का हिसाब से वो सब चीज़ उपलब्ध हो जाती।
डॉक्टर रावत असली और नकली दांतों पर खारियों को छुई हमारा बेबंधुन सुनी आपकी और वो पहले तो असली दांतों की देखभाल करला इन हम उम्मीद करना नकली दांतों की जरूरत नहीं पड़ी। और अगर आप नकली दांत भी प्रयोग में लाना चाहें तो उनको रख रखाव भी आप उनको भी साफ सफाई की बहुत ज़रूरत है। तो डॉक्टर रावत कार्यक्रम में आने का खातिर महत्वपूर्ण जानकारी देने का खातिर आपको बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।